Hello friends, welcome in law Guru channel. मैं जितेंद्र कुमार सिंह और आज हम बात करेंगे important current affairs की। दोस्तों, ये May month का current affairs हैं जो बहुत ही important है, किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, ये जो है 25 plus important current affairs हैं जिसके अंतर्गत क्वेश्चन और आंसर दोनों शामिल हैं। दोस्तों, आज तारीख हो गई एक जून 2020। चलिए स्टार्ट करते हैं पिछले मंथ का current affairs. भारत के किस हाई कोर्ट ने मुख्यमंत्री जे जयललिता के भतीजे और भतीजी को उनकी करोड़ों की संपत्ति का वैध उत्तराधिकारी घोषित किया गया है? दोस्तों, ये जो है मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा मुख्यमंत्री जे जयललिता के भतीजे, भतीजे का नाम था दीपक और भतीजी का नाम है दीपा, को करोड़ों की संपत्ति पर legal अधिकारी घोषित कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, केंद्र सरकार के कितने हजार करोड़ के सेंट्रल विस्ता प्रोजेक्ट पर सट्टे लगाने से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया है? बीस हजार करोड़ के सट्टे लगाने से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया है। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य ने गाँव में रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए 300 करोड़ के विशेष पैकेज की घोषणा की है? ये है तमिलनाडु राज्य ने गाँव के रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए 300 करोड़ के विशेष पैकेज की घोषणा की है। ठीक है दोस्तों, ये नक्शा देख सकते हैं, भारत के नक्शा में कहाँ पे तमिलनाडु है, रेड कलर से कलर किया गया है। और तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई है। तमिलनाडु की सीएम कौन है? एडापड्डी के पलानीस्वामी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, भारतीय भारोत्तोलन महासंघ ने किस पूर्व वर्ल्ड चैंपियन का नाम अर्जुन अवार्ड के लिए भेजा है? ये है मीराबाई चानू। आप पिक्चर में भी देख सकते हैं, यही है मीराबाई चानू। मीराबाई चानू को वर्ष 2018 में विराट कोहली के साथ प्रतिष्ठित राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया था। यानी कि 2018 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिल चुका है और अभी इनको अर्जुन अवार्ड के लिए नाम फॉरवर्ड किया गया है। नेक्स्ट, मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने श्रीकांत माधव वैद्य को किस तेल कंपनी का नए चेयरमैन नियुक्त करने की घोषणा दे दी है? ये आईओसी का चेयरमैन नियुक्त करने की मंजूरी दे दी है। आईओसी क्या होता है? इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, टाटा ग्रुप के चेयरमैन रतन टाटा ने किस फार्मेसी कंपनी में 50% तक की हिस्सेदारी खरीद ली है? यह है जेनेरिक आधार फार्मेसी कंपनी में 50% तक के हिस्सेदारी खरीद ली है। जैसे आप देख सकते हैं जेनेरिक आधार जो प्रोडक्ट है इस तरह से ये सब प्रोडक्ट निकलता है। इसके अंतर्गत जो प्रोडक्शन जो भी जेनेरेट जेनेरिक आधार के अंतर्गत जो भी प्रोडक्शन होगा उसमें 50% के अधिकार जो हिस्सेदारी है किसका हो गया है? टाटा ग्रुप का। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उनको किस देश ने द्वितीय विश्व युद्ध स्मारक पदक से सम्मानित किया है? ये रूस ने उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग को द्वितीय विश्व युद्ध स्मारक पदक से सम्मानित किया है। आप देख सकते हैं किम जोन, यही किम जोन है। नेक्स्ट, भारत की किस यूनिवर्सिटी के पीजीडीएम स्टूडेंट ने सर्वाधिक इंटरनेशनल प्लेसमेंट का रिकॉर्ड बनाया है? ये जो है मध्य प्रदेश के अंतर्गत रेनेसा यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी का क्या नाम है? रेनेसा यूनिवर्सिटी, जो मध्य प्रदेश में है। आप भारत का नक्शा देख सकते हैं, इसके अंतर्गत जो येलो कलर से है ये मध्य प्रदेश हो गया। और इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल भोपाल है। और वहाँ के सीएम कौन है? Shivraj Singh Chauhan. Next, current account खोलने में नियमों का उल्लंघन करने पर आरबीआई ने किस बैंक पर 4 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? यह है सिटी बैंक। सिटी बैंक के ऊपर 4 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, भारत के किस एयरपोर्ट को भारत और मध्य एशिया के सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डा चुना गया है? यह है बेंगलुरु का एयरपोर्ट। एयरपोर्ट का नाम है केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डा चुना गया है। आप पिक्चर देख सकते हैं, यही एक साइड का सीन है जो बेंगलोर में है। इस हवाई अड्डा का नाम है केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने कर्मचारियों को दिए जाने वाले 7 तरह के भत्तों को समाप्त करने की घोषणा की है? ये उत्तर प्रदेश सरकार का निर्णय है। यहाँ घोषणा किया गया है कि जो यहाँ के कर्मचारी हैं, जो राज्य सरकार के अंतर्गत जो भी कर्मचारी आते हैं उनको सात तरह के भत्ता जो मिलता था उसको समाप्त कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, ये आप रेड कलर से भारत के नक्शा में देख सकते हैं, यही है उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश का जो कैपिटल है क्या है? लखनऊ है। और यहाँ का सी, यहाँ का सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। नेक्स्ट, दिल्ली पुलिस ने हाल ही में, दिल्ली पुलिस ने हाल ही लगभग तबलीगी जमात के कितने लोगों पर एक्शन लेते हुए पासपोर्ट जब्त कर लिए हैं? 700 लोगों पर एक्शन लेते हुए उनके पासपोर्ट जब्त कर लिए हैं। नेक्स्ट, इनमें से किस देश ने हाल ही में FIDE chess dot com online nation cup जीता है? ये है चीन, चीन ने जीता है। नेक्स्ट, कोरोना वायरस महामारी और तेल कीमतों में गिरावट से अर्थव्यवस्था को उभारने के लिए किस देश ने टैक्स को तीन गुना बढ़ा दिया है? यह है सऊदी अरब। सऊदी अरब ने क्या किया है कि कोरोना वायरस महामारी और तेल कीमतों में गिरावट आ गई थी, तो उसकी वजह से जो टैक्स था, टैक्स को तीन गुना कर दिया है ताकि वहाँ की अर्थव्यवस्था जो है सुधर सके। आप नक्शा देख सकते हैं, ये जो येलो है ये सऊदी अरबिया है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ की राजधानी रियाद है। नेक्स्ट, निम्न में से कितने वर्ष के इतिहास में पहली मोटो जीपी रेस रद्द कर दी गई है? ये सत्तर वर्ष के इतिहास में पहला बार मोटो जीपी रेस रद्द कर दी गई है। आप देख सकते हैं यही है, इस तरह से रेसिंग किया जाता है, इसी को कहा जाता है मोटो जीपी रेस। इस मोटो जीपी रेस का आयोजन साल 28 से 28 से लेकर 30 अगस्त तक सिल्वर स्टोन सर्किट पर होना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण इसको रद्द कर दिया गया है। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लॉकडाउन झेल रहे देश की आर्थिक हालत सुधारने के लिए कितने लाख करोड़ रुपए के पैकेज की घोषणा की है? यह है 20 लाख करोड़ रुपए की पैकेज की घोषणा की है। नेक्स्ट, लॉकडाउन के दौरान हरियाणा से अपने पिता को साइकिल पर बिठाकर दरभंगा लाने पर बेटी ज्योति को किस सम्मान से सम्मानित किया गया है? यह है मैथिल वीरांगना से सम्मानित किया गया है। ठीक है दोस्तों, जो आप देख सकते हैं यही है ज्योति। ज्योति अपने पिता को साइकिल पर बैठाकर दरभंगा से दरभंगा से, हरियाणा से दरभंगा लेकर गई थी। और ये पलायन जो कि पलायन करना इसके लिए बहुत लाभदायक रहा। The cycle federation of India C F I call for trial. C F I ने इसको मौका दिया है, इस ज्योति को मौका दिया है कि एक बार ट्रायल करो, हो सकता है तो देश के लिए भी खेल सकती है। नेक्स्ट, हाल ही में किसने घोषणा की है कि केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों की कैंटीन में एक जून से केवल स्वदेशी उत्पादों की ही बिक्री होगी? ये है गृह मंत्री की तरफ से घोषणा किया गया है कि जो भी केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के जो कैंटीन हैं उसके अंतर्गत स्वदेशी वस्तुओं, स्वदेशी उत्पादों की बिक्री की जाएगी। दोस्तों, ये बहुत अच्छी बात है कि देश की अगर स्वदेशी उत्पादों का अगर हम महत्व देंगे या उसको जब हम अपने यूज़ में लाएंगे तो उससे क्या होगा कि वो देश, हमारा देश सशक्त बनेगा और हमारे देश से जो भी हम टैक्स पे करते हैं, जो भी टैक्स पे करेंगे वो टैक्स सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाएगा, जिससे कि वो हमारे विकास के और बहुत सारे काम देख सकते हैं। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य में चौथा टाइगर रिजर्व बनाने के लिए प्रस्ताव तैयार किया गया है? दोस्तों, ये राजस्थान में चौथा टाइगर रिजर्व बनाने का प्र-, प्रस्ताव चल रहा है। ये कहाँ पड़ता है? राजस्थान में बूंदी जिले में है। बूंदी जिले में रामगढ़, हिडोली, ढाबी और कलंदा के जंगलों में ये टाइगर रिजर्व बनाने का प्रस्ताव रखा गया है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, 2021 में प्रस्तावित विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप की मेजबानी भारत की जगह किस देश को दी गई है? यह है सर्बिया को दिया गया है। पहले भारत कर, करने वाला था, लेकिन भारत की जगह पे अब सर्बिया 2021 के मेजबानी करेगा। ठीक है दोस्तों, आप नक्शा देख सकते हैं, यही है सर्बिया। सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड है। ठीक है दोस्तों, ये सर्बिया हो गया और इसकी राजधानी ये बेलग्रेड है। नेक्स्ट, न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के किस खिलाड़ी को सर्वश्रेष्ठ वनडे क्रिकेटर चुना गया है? केन विलियमसन को सर्वश्रेष्ठ वनडे क्रिकेटर चुना गया है। आप पिक्चर देख सकते हैं, यही है केन विलियमसन। नेक्स्ट, आरबीआई ने हाल ही में 104 साल पुराने किस सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? दोस्तों, ये है सीकेपी बैंक को उसका लाइसेंस को रद्द कर दिया गया है। नेक्स्ट, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने चंद्रमा की सतह पर ले जाने वाले मून लैंडर के कितने डिजाइनों को चुना है? ये है तीन डिजाइन को चुना गया है। मून लैंडर के तीन डिजाइन चुना गया है, स्पेस एक्स, ब्लू ओरिजिन और डायनेटिक्स। ठीक है दोस्तों, आप पिक्चर भी देख सकते हैं। नेक्स्ट, अमेरिका में भारतीय मूल की अभियोजक किसको न्यूयॉर्क की अदालत में न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? ये है सरिता कोमाती रेड्डी। आप पिक्चर में देख सकते हैं, यही हैं सरिता कोमाती रेड्डी। ये भारतीय मूल की हैं और अमेरिका में क्या होंगी, न्यूयॉर्क की अदालत में न्यायाधीश नियुक्त किया गया है, इनको न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, भारत की किस टेनिस खिलाड़ी को फेड कप हार्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? यह है भारत की स्टार खिलाड़ी, टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा। सानिया मिर्जा को फेड कप हार्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। आप पिक्चर देख सकते हैं, यही हैं सानिया मिर्जा। दोस्तों, अगर आपको कोई भी इस वीडियो में डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching video.